इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करेंगे what is the outstanding demand notice, कि क्यों ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आप लोगों को जनरेट करता है, कैसे आपको आउटस्टैंडिंग डिमांड नोटिस का रिप्लाई देना है, कैसे आपको अमाउंट वगैरह पे करना है, या अगर अमाउंट पे नहीं करना चाहते तो आपको क्या रिस्पॉन्स यहाँ पे सबमिट करना चाहिए। ये गाइस सारी आपको जानकारी मिलने वाली है एक ही वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। और गाइस वीडियो को शुरुआत करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप लोग MyOnlineCA के थ्रू अपना आउटस्टैंडिंग डिमांड नोटिस रिव्यू करवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले भाई बात करते हैं कि आउटस्टैंडिंग डिमांड नोटिस होता है क्या है। तो देखिए आपको एक इंटीमेशन मेल आता है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से, मैं आपको प्रीव्यू दिखाना चाहूंगा। जैसे गाइस आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, इस तरह का आपको जो है आईटीआर का इंटीमेशन आ जाता है ईमेल के ऊपर, और जिसके अंदर लिखा होता है you have the demand for the assessment year, जो भी रिलेवेंट होगा असेसमेंट ईयर उससे रिलेटेड आपको इस तरह का यहाँ पे मेल आता है। एवं गाइस जब आप अपने इनकम टैक्स पोर्टल के अंदर भी यहाँ पे लॉगिन करके देखते हैं तो जैसे गाइस आप अपनी व्यू फाइल रिटर्न्स के अंदर जाकर देखेंगे तो नॉर्मली आपकी जो भी आईटीआर यहाँ पे जो अंडर प्रोसेसिंग होगी या प्रोसेस हो चुकी होगी उसके सामने आप देख सकते हैं जो भी ईयर का आपको मेल आया होगा वहां पे process with the demand due का यहाँ पे मैसेज आ रखा होगा। साथ में गाइस अगर आप पेंडिंग एक्शन के अंदर भी जाएंगे तो यहाँ पे आपको रिस्पॉन्ड टू आउटस्टैंडिंग डिमांड का ऑप्शन मिलेगा। तो इसके ऊपर भी अगर आप क्लिक करेंगे तो आपकी जितनी भी डिमांड की नोटिस वगैरह जो आपको मिल चुके हैं उन सभी के यहाँ पे जो है रिस्पॉन्स करने का एक्शन वगैरह ये सारी चीजें यहाँ पे आपको दिखाई देगी। अब गाइस बात करते हैं कि रीजन क्या हो सकता है यहाँ पे आपके आउटस्टैंडिंग डिमांड नोटिस का और आपको कैसे पता लगाना है। तो उसको पता लगाने का बिल्कुल ही सिंपल तरीका है। आपने जो भी यहाँ पे रिटर्न फाइल की है उसका आपको एक इंटीमेशन यहाँ पे लेटर मिलता है। आपको गाइस सिंपली क्या करना है, आपने जो भी रिटर्न फाइल की है आप देख सकते हैं हमेशा रिटर्न के नीचे आपको यहाँ पे डाउनलोड इंटीमेशन ऑर्डर मिलेगा। इसके ऊपर सिंपली क्लिक करके अपने इंटीमेशन ऑर्डर को डाउनलोड कर लीजिएगा। सो गाइस जैसे यहाँ पे आप इस पीडीएफ को ओपन करेंगे सिंपली अपना पैन नंबर डीओबी डालकर, तो गाइस यहाँ पे आपको दो टेबल मिलेगी, as provided by the tax payer, यानी ये वो डेटा है जो आपने अपनी आईटीआर फाइलिंग के अंदर यहाँ पे डाला हुआ है, as computed under section 143 subsection 1, तो ये वाला डेटा है जो IT department ने यहाँ पे कैलकुलेट किया हुआ है। तो गाइस आपको इन दोनों डेटा को यहाँ पे मैच करना है और जहां पे भी डिफरेंस होगा तो आप स्क्रीन के सामने यहाँ पे देख पाएंगे। यहाँ पे गाइस सिंपली आपको ये रेड कलर के यहाँ पे मार्क्स दिख जाते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए आप यहाँ पे स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, इस टेबल के अंदर हमारा जो टोटल इंटरेस्ट था उसके अंदर यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है। साथ में हमारा जो tds का जो अमाउंट है, मेजर अमाउंट है, उसके अंदर डिफरेंस आ रहा है। हमारा tds का अमाउंट 2.86 लाख रुपीस का है, जबकि यहाँ पे डिपार्टमेंट ने जो कैलकुलेटर कर रखा है वो केवल दो लाख तीस हजार रुपए है। तो गाइस यहाँ पे जो भी डिफरेंसेस आ रहे होंगे आपको रेड कलर यहाँ पे साइन के अंदर सिंपली तरीके से दिखाई देते हैं। अब गाइस बात करते हैं कि आपको इस डिमांड नोटिस का रिप्लाई कैसे करना है। तो इसके लिए आपको पेंडिंग एक्शन के अंदर जाना है, respond to outstanding demand notice. यहाँ पे सिंपली तरीके से आपको नोटिस मिल जाएगा। यहाँ पे गाइस सिंपली आपको सबमिट रिस्पॉन्स के ऊपर क्लिक करना है। अब गाइस यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, डिमांड is the correct और disagree with the demand. तो देखिए यहाँ पे maximum there is a maximum chances कि यहाँ पे जो सिस्टम ने कैलकुलेट किया होगा वो डेफिनेटली एकदम सही तरीके से किया हुआ है। तो अगर लगता है आपको ये लगता है कि हाँ मेरी तरफ से यहाँ पे मिस्टेक है, मैंने जो टैक्स यहाँ पे कैलकुलेट किया था वो गलत तरीके से किया था या गलत तरीके से मैंने डिडक्शन यहाँ पे अवेल की थी या गलत मैंने tds यहाँ पे अवेल किया हुआ है या कुछ भी रीजन हो सकता है। तो गाइस उस केस में आपको यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन चूज करना है। लेकिन लेट सपोज अगर आपको लगता है कि नहीं यार डिपार्टमेंट का जो सिस्टम है उसने गलत तरीके से कैलकुलेट किया है, मान लीजिए उसने कोई डिडक्शन यहाँ पे कंसीडर ही नहीं की, मान लीजिए कोई रिबेट यहाँ पे कंसीडर नहीं की या उनकी जो कैलकुलेशन है वो एकदम गलत है, तो उस केस में सिंपली आपको disagree ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो मैं आपको दोनों तरीके बता देता हूं। अगर आप disagree करते तो गाइस यहाँ पे आपके पास में एक पक्का प्रूफ वगैरह होना चाहिए और यहाँ पे मैं आप लोग को हाईली रिकमेंड करूंगा हमेशा एक टैक्स कंसल्टेंट की आपको यहाँ पे मदद जरूर लेनी चाहिए अगर आप टैक्स एक्सपर्ट नहीं है तो। तो गाइस यहाँ पे आपको कई सारे रीजन मिल जाएंगे, स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं। तो जैसे अगर आपने मान लीजिए चालान वगैरह पे कर रखा है और उससे अगर आप disagree हो रहे हो तो यहाँ पे उसका आपको सिंपली ऑप्शन मिल जाता है। अगर इनमें से कोई भी अगर आपके पास में ऑप्शन नहीं है तो यहाँ पे आपको अदर का ऑप्शन में मिल जाता है, इसके ऊपर अप्लाई बटन के ऊपर क्लिक करना है। और गाइस यहाँ पे आपको सिंपली जो भी अमाउंट आप पे नहीं करना चाहते हैं वो अमाउंट डालकर सिंपली यहाँ पे आपको रिमार्क्स डालने पड़ेंगे और रिमार्क्स जो है एकदम जस्टिफाई होने चाहिए, प्रॉपर तरीके से आपको मेंशन करने हैं कि क्यों इस नोटिस के साथ में यहाँ पे मैं डिस-, disagree हो रहा हूँ या गवर्नमेंट ने, आप डिपार्टमेंट ने जो है जो नोटिस मुझे भेजा हुआ है उसके अंदर क्या गलतियां या फिर क्या जो है खामियां हैं जिसको उनको इंप्रूव करना चाहिए और यहाँ पे जो मेरी तरफ से जो रिस्पॉन्स होगा उस चीज़ को सुधारने का वो क्या होगा। तो ऐसा पूरा डिटेल के अंदर आपको रिस्पॉन्स जो है बना के इसके अंदर आपको सिंपली सबमिट करना है। लेकिन गाइस अगर लेट सपोज अगर आप मान लीजिए चेकआउट कर लेते कि हाँ मेरी गलती है और मैं इस अमाउंट को सिंपली यहाँ पे पे करना चाहता हूँ और अपना जो डिमांड का नोटिस है उसको मैं क्लियर करना चाहता हूँ, तो गाइस उस केस में आपको डिमांड is correct का यहाँ पे बटन मिल जाएगा। लेकिन गाइस यहाँ पे ध्यान रखिएगा अगर आपने डिमांड is correct कर दिया तो फिर आपके पास में वापस ऑप्शन नहीं होगा, आप चेंज नहीं कर सकते एक बार करेक्शन करने के बाद में। और गाइस यहाँ पे आपको चालान की डिटेल्स फिलअप करनी पड़ती है। अब गाइस चालान कैसे पे करना है चलिए वो देख लेते हैं। तो जैसे आप यहाँ पे नोटिस के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे आपको पे नाउ का सिंपली तरीके से बटन मिल जाता है। अब पोर्टल भी यहाँ पे चेंज हो चुका है तो आपको सिंपली पे नाउ बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे आपका डिमांड का रेफरेंस नंबर, असेसमेंट ईयर और अमाउंट यहाँ पे सिंपली तरीके से आ चुका है। आपको सिंपली कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपका जो भी डिमांड का अमाउंट होगा वो यहाँ पे आ जाएगा, कितना टैक्स है, कितना इंटरेस्ट है, सब कुछ आ जाएगा। उसके बाद में गाइस सिंपली आपको कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपके सामने पेमेंट के ऑप्शन आ चुके हैं। आप UPI, debit card, net banking किसी से भी आप सिंपली पेमेंट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कोटक महिंद्रा बैंक का पेमेंट गेटवे चूज कर लेता हूँ जिससे मैं यूपीआई के थ्रू यहाँ पे पेमेंट करना चाहूंगा। वैसे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं हमारा चालान का यहाँ पे पेमेंट हो चुका है। इस चालान को सिंपली तरीके से आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। अब गाइस कई लोग जो है यहाँ पे चालान का पेमेंट करने के बाद में छोड़ देते हैं, आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना। यहाँ पे वापस आपको नोटिस के ऊपर आना है और आपको सबमिट रिस्पॉन्स के ऊपर सिंपली तरीके से क्लिक करना है। अब जैसे हम लोगों ने यहाँ पे पेमेंट कर चुके हैं तो डिमांड is the correct का बटन दबा दिया है और यहाँ पे हम लोगों ने इसको भी चेक बॉक्स कर दिया है। अब गाइस हमें यहाँ पे सिंपली चालान की डिटेल्स डालनी है, तो जो चालान हम लोगों ने यहाँ पे डाउनलोड किया था उसको ओपन कर लेंगे। तो गाइस सबसे पहले पूछता है टाइप ऑफ the payment, तो गाइस ध्यान रखिएगा यहाँ पे आपका हमेशा रेगुलर असेसमेंट टैक्स आएगा, सेल्फ असेसमेंट टैक्स के अंदर पेमेंट मत कीजिएगा, जो मैंने स्टेप बताया उसी तरीके से पेमेंट कीजिएगा।
उसके बाद में गाइस सिंपली आपको बीएसआर कोड डालना है, तो जो भी चालान होगा उसके अंदर अगर आप नीचे जाएंगे तो आपको बीएसआर कोड वगैरह यहाँ पे दिख जाता है, वो कॉपी कर लीजिएगा। और गाइस ऐसे आपको यहाँ पे सीरियल नंबर वगैरह भी अपने चालान के अंदर दिख जाता है। और गाइस साथ में हम लोगों ने अपने चालान की कॉपी भी यहाँ पे सिंपली तरीके से एज ए पीडीएफ जो है अटैच कर दी है। तो गाइस आप देख सकते हैं पेमेंट समरी के अंदर हमारा अब ये जीरो हो चुका है और यहाँ पे हम लोग सिंपली इसको सबमिट कर देंगे। गाइस यहाँ पे हमारा respond to outstanding demand successfully तरीके से बिल्कुल यहाँ पे सबमिट हो चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे रिस्पॉन्स सबमिटेड का ऑप्शन दिखा रहा है और कुछ ही दिनों के अंदर ये हमारा जो डिमांड का नोटिस होगा वो यहाँ पे सिंपली तरीके से क्लियर हो जाएगा। तो गाइस ये था स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस की कैसे आपको आउटस्टैंडिंग डिमांड का नोटिस का पेमेंट वगैरह करना है, कैसे आपको रिस्पॉन्स वगैरह सबमिट करना है। और मैं आप लोगों को हाईली रिकमेंड करूंगा आपको एक टैक्स कंसल्टेंट की यहाँ पे जरूर मदद लेनी चाहिए। अगर आप टैक्स एक्सपर्ट नहीं है, आपके समझ में नहीं आता कि नोटिस किस रीजन की वजह से आया है, क्यों डिफरेंस आ रहा है इतना ज़्यादा, तो उस केस के अंदर आपको डेफिनेटली एक टैक्स एक्सपर्ट की यहाँ पे मदद लेनी चाहिए। बाकी गाइस आप लोगों के कोई भी यहाँ पे डाउट्स वगैरह तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और कंसल्टेंसी के लिए लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। Thank you guys, thank you very much.